Sakhi Saheli.
सभी सखियों सहेलियों श्रोताओं को दो गुणा एक बराबर दो, यानी हम दोनों का नमस्कार।
हम्म। <laughs> और मंजरी वर्मा का सभी को नमस्कार, प्यार भरा।
आकांक्षा,
और हम्म मतलब आपने गणित लगा दी है।
ये कुछ अलग सा नमस्कार था ना मंजरी?
<laughs> चलिए अच्छा है। चलिए इसी के साथ हमारे जो आज का हम्म बिल्कुल बताएँगे, क्योंकि देखिए ना, पहले तो हम बात करेंगे आज कितने बदलाव हमारी पीढ़ी ने देखे।
ये क्यों लगाई ये हम आगे बताएँगे। बिल्कुल।
तो सबके जीवन में बहुत सारे किस्से हैं, बहुत सारी बातें हैं, तो वो सब हमको अपने कमेंट्स के द्वारा बता सकते हैं कि क्या क्या अनुभव हैं सबके, कैसे कैसे देखे। और वो दिन याद करो भाई, ये विषय तो ऐसा है कि जब पिक्चर देखने के लिए बड़ी जुगाड़ लगानी पड़ती थी आकांक्षा जी, है ना?
ये हम बताएँगे कि आपने यानी मंजरी जी और मैंने कितनी जुगाड़ लगाई है, और हमारे श्रोता भी बताएँगे हमें कि उन्होंने कितनी जुगाड़ लगाई है, और जुगाड़ लगाने के बाद भी क्या वो काम की।
हम्म। कितनी जुगाड़ें लगाई। हम्म। हम्म। हाँ, कर पाए कि नहीं कर पाए, जुगाड़ कितना सफल हुआ वो अपना अनुभव भी बता सकते हैं, और साथ में जो उनके रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, उन सबके भी इस जुगाड़ को, फिल्म के जुगाड़ को बता सकते हैं कि कैसे है लगाए उन्होंने। और फिर चलिए हम्म बिल्कुल, और उसके साथ ही क्योंकि आज है राष्ट्रीय गणित दिवस।
साथ ही चलेंगे घूमने सवाई माधोपुर। हाँ, तो ये जो गणित भरा नमस्कार था ना, ये इसीलिए था क्योंकि आज राष्ट्रीय गणित दिवस हम मना रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल मना रहे हैं, क्योंकि देखो अंक गणित सी सुबह है मेरी, बीज गणित सी शाम मेरी, रेखाओं में खिंची हुई है मेरी उम्र तमाम, भोर किरण ने दिया गुणनफल, दुख का सुख का भाग, जोड़ दिए आंखों में आंसू, घटा प्रीत का भाग, प्रश्न चिन्ह ही मिले सदा से मिला ना पूर्ण विराम। ये हमारी एक श्रोता सखी ने भेजी है लिख करके, हम्म बहुत प्यारा।
बड़ा गणित से भरा ये संदेश है। और गणित को याद करते ही हमारे एक श्रोता लिख रहे हैं कि आज गणित दिवस पर जाने क्यों स्कूल से, सुबह से स्कूल में पढ़ा हुआ गणित याद आ रहा है। पढ़ाई की उम्र में दसवीं कक्षा तक तो गणित अनिवार्य विषय हुआ करता था। उस समय मुझे ये सवाल अटपटा और हैरान करने वाला लगता था कि मोहन के पिता की आयु पाँच साल पहले मोहन की आयु से दुगुनी थी, तो कितने वर्ष बाद पिता की आयु मोहन की आयु से तीन गुनी हो जाएगी।
हम्म।
अब मैं सोचता था कि पिता पुत्र की आयु में जितना अंतर वर्षों में है, हमेशा तो उतना ही रहेगा। आज भी सोचता हूँ तो दिमाग उलझ जाता है, और अकेले इनका ही नहीं मंजरी जी, हमारा दिमाग भी यूं ही उलझा रहता था।
हाँ <laughs> हम सबका हमारा भी उलझ गया, क्योंकि इस तरह के सवाल बड़े उलझाने वाले होते थे।
जी।
और देखिए ना, एक और बड़ा प्यारा सा संदेश है कि राष्ट्रीय गणित दिवस की शुभकामनाएं दी हैं। गणित शास्त्री रामानुज को याद करते हैं। गणित मेरा प्रिय विषय है। गणित का मजबूत बेस हो तो सही में जिंदगी सरल हो जाती है। स्मार्टफोन के जरिए जमाने में गणित का महत्व कम नहीं होना चाहिए। सटीक और कुशाग्र बुद्धि के लिए भी गणित अच्छी आनी चाहिए। और इसी के साथ देखिए एक और बात है कि लिखा है कि संदेश में कि गणित क्षेत्र में अपने तरीके से विश्लेषण और सिद्धांतों से गणित की नई परिभाषा बनाने और नया आविष्कार लाने वाले श्रीनिवास अयंगर जी को नमन लिखा है इन्होंने। तो
बिल्कुल, महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती और गणित के क्षेत्र में उनके योगदान को हमेशा याद रखने के लिए हर साल 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है।
हम्म और श्रीनिवास रामानुजन का जन्म आज के दिन सन अठारह को तमिलनाडु के एरोड ज़िले में हुआ था। बारह साल की उम्र में उन्होंने ट्रिग्नोमेट्री में ज्ञान प्राप्त किया था और बिना किसी की सहायता से उन्होंने अपने विचारों को विकसित किया था और केवल पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने अप्लाइड मैथ में जॉर्ज जॉर्ज शोब्रिज कैर के सिनॉप्सिस ऑफ़ एलिमेंट्री रिज़ल्ट की एक प्रति प्राप्त भी कर ली थी उन्होंने।
उनका बचपन काफ़ी तंगी से गुजरा तो वे स्कूल में पढ़ने के लिए दोस्तों से किताबें उधार लेते थे। घर की ज़रूरत को पूरा करने के लिए क्लर्क की नौकरी भी की। देर रात तक समय निकालकर गणित के सवाल हल करते थे। एक बार एक अंग्रेज़ ने उनके द्वारा लिखे पत्रों को देखा तो वह उनसे काफ़ी प्रभावित हुए और श्रीनिवास रामानुजन को पढ़ने के लिए ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के एक प्रोफेसर के पास भेजा। उनकी प्रतिभा को पहचान मिली और इस तरह से दुनिया में ख्याति मिली।
और आपके शोध पत्र 1911 में journal of the Indian Mathematical Society में प्रकाशित हुए। उन्होंने बिना किसी की सहायता से लगभग 3900 परिणामों को मुख्य रूप से पहचान और समीकरणों के साथ संकलित भी किया था। उनमें से कई परिणाम मूल और उपन्यास हैं, जैसे Ramanujan prime, the Ramanujan thief theta function, partition फार्मूलो और मा, मैथ माफ थीटा फ़ंक्शन। इन परिणामों के ने आगे कई अन्य शोधों को प्रेरित किया। सत्रह सौ उनतीस नवंबर जो वन सेवन टू नाइन यानी एक सात दो नौ नंबर को हार्डी रामानुजन नंबर के रूप में भी जाना जाता है।
बिल्कुल, राष्ट्रीय गणित दिवस के अवसर पर देश भर के विभिन्न राज्यों में स्थित विश्वविद्यालयों विश्वविद्यालयों, साथ ही महाविद्यालयों और अन्य जो उच्च शिक्षा संस्थानों में गणित से संबंधित विभिन्न शैक्षणिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है।
और ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज में फेलोशिप पाने वाले पहले भारतीय के रूप में भी आपको जाना जाता है। और 1916 में उन्होंने विज्ञान स्नातक की डिग्री प्राप्त की। 1917 में में वो लंदन मैथमेटिकल सोसाइटी के लिए उन्हें चुना गया था। और 2015 में एक फ़िल्म बनी थी the man who knew infinity Srinivasa Ramanujan की जीवनी पर जो बनी हुई थी।
जी 26 अप्रैल सन 1920 को उनका देहांत हुआ। वे कम उम्र में ही इतना कुछ ज्ञान अपनी जो उनकी खोजें थी, वो सब हम सभी को दे गए। एक अनमोल धरोहर है, एक तरह से कह सकते हैं कि ये हम सभी के लिए। और गणित से संबंधित एक हमारी सखी हमें कह रही हैं कि गणित विषय मेरा गोल ही रहा, ये थीटा वीटा कोण मुझे ज़रा भी पसंद नहीं थे, लेकिन आज के दिन सभी अपने सभी गणितज्ञ विद्वानों को और भाई बहनों को शुभकामनाएँ देती हूँ।
हम्म।
भाई गणित विषय तो ऐसा है ना मंजरी जी, उससे हम जितना डरेंगे वो उतना हमें डराएगा, लेकिन जब नंबरों से हमने दोस्ती हम दोस्ती करेंगे या उनसे प्यार करेंगे तो गणित जो ये विषय है उतना ही आसान हो जाएगा।
हम्म। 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 वो आसान हो जाएगा। तो देखिए ना, एक हमारे श्रोता सखी लिखते हैं कि हमारा पूरा जीवन ही गणित है। शून्य से शुरू हुआ जीवन है, नंबरों के पीछे अनंत तक जाना है। जिस दिन मिले मिट्टी में, एक दिन में वापस शून्य पर ही लौट आना है, यही संपूर्ण जीवन का गणित है।
जी। हम्म तो मंजरी जी तो डरना क्या भला?
हम्म। बिल्कुल नहीं डरना। देखो ना, एक संदेश मिला है आकांक्षा कि मैं, मैंने अपने बच्चों को घर पर ही मैथ पढ़ाती थी। मैं अपने बच्चों को घर पर ही मैथ पढ़ाती थी। सबसे ज़्यादा मैथ में ही डराता था। पहले मेरा बेटा मैथ से बहुत भागा, भागता था, पर आज सबसे ज़्यादा मैथ में ही नंबर लाता है। देखिए, इसके पीछे मेहनत छुपी हुई है ना आपकी।
हाँ।
तो यानी बच्चों को अगर अच्छे से मैथ पढ़ाई जाए तो वो बहुत आगे तक जाता है।
भाई गणित ऐसा विषय है कि हर किसी को पसंद नहीं आता, पर अगर एक बार दिमाग के अंदर चला जाए तो ये बहुत आसान विषय होता है। मेरा कमज़ोर ही रहा है ये विषय, बहुत मेहनत करनी पड़ती थी इसको समझ समझने के लिए, ऐसा हमारी एक सखी कह रही हैं।
हम्म। हम्म। नहीं, बिल्कुल सही बात है। अगर देखो आकांक्षा क्या है कि अगर मैथ किसी को समझ में आ जाए तो उसमें पूरे पूरे नंबर मिलते हैं और ज़रा सी गलती हो जाए तो फिर आपके नंबर भी जाते हैं।
हम्म।
तो अभ्यास करना ज़रूरी है ना।
तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं और हाँ बिल्कुल।
तो चले अब घूम के आते हैं ना।
आ, मैं वही कहने जा रही थी मंजरी जी, थोड़ा सा अब घूमने का गणित लगाते हैं और चलते हैं सवाई माधोपुर की ओर।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। राजस्थान राज्य का एक नगर सवाई माधोपुर है, आ, लेकिन ये रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के लिए बहुत प्रसिद्ध है। शहर की स्थापना सवाई माधो सिंह प्रथम ने की थी, जो जयपुर के महाराजा थे। 18वीं शताब्दी सत्रह में जब इसकी स्थापना हुई तो महाराजा के नाम से इस शहर को जाना जाने लगा, यानी सवाई माधोपुर इसका नाम पड़ा। और
यहाँ के खूबसूरत मंदिर अपनी भव्यता के लिए जाने जाते हैं और कहते हैं कि हर मंदिर के साथ कोई ना कोई कहानी भी जुड़ी है। यहाँ का त्रिनेत्र गणेश मंदिर, जहाँ भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को लगता है मेला। यहाँ वास्तुकला इतनी सुंदर है कि बड़ी संख्या में पर्यटक तो आते ही हैं, वहीं श्रद्धालुओं की संख्या भी बड़ी होती है।
हम्म और सवाई माधोपुर का इतिहास रणथंभौर दुर्ग के आसपास का है। किले की ताकत और दुर्लभ दुर्गम रास्ता ऐसा है कि शत्रुओं को आसानी से नहीं मिलता है और किले की सुरक्षा इसी वजह से होती है। किले के प्रमुख शासक राव हमीर चौहान थे, जिन्होंने बारह के आसपास यहाँ शासन किया। किले का सुंदर वास्तुशिल्प, तालाब और झील इसके निर्माण के कला प्रेम और ज्ञान को दर्शाते हैं।
और किले के अंदर का हर भाग जो है वो भारतीय संस्कृति और दर्शन का प्रतीक है। यहाँ गणेश मंदिर, जैन मंदिर, जमरा भवरा अन्नागार, दिल्ली दरवाज़ा, साथ ही तोरण द्वार, महादेव छतरी, सामंतों की हवेली और बत्तीस खंभों वाली छतरी, साथ ही मस्जिद, ये सारी चीज़ें देखने लायक हैं। दुर्ग सघन जंगलों और सात पहाड़ियों के बीच चंबल नदी और बन, बनास नदी से घिरा हुआ है और ये बेहद अभेद्य दुर्ग माना जाता है। अरावली पर्वत श्रृंखला और विंध्याचल पर्वत श्रृंखला के मिलान बिंदु पर बना हुआ रणथंभौर दुर्ग विश्व विरासत में भी शामिल है।
हम्म, और आकांक्षा रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान को उन्नीस सौ इक्यासी में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला। तीन झीलों के आसपास बाघों को वहाँ पर देखा जा सकता है और यहाँ चीते, सांभर, चीतल, जंगली सुअर, चिंकारा, हिरन, सियार, तेंदुए, जंगली बिल्ली, लोमड़ी भी पाई जाती है और पक्षियों की यहाँ पर करीब दो प्रजातियाँ भी देखी जा सकती हैं। सर्दियों में प्रवासी पक्षी यहाँ आते हैं। यहाँ जीप सफारी का भी आनंद लिया जा सकता है।
बिल्कुल।
और यहाँ पर चौथ माता मंदिर है, जहाँ पे चौथ का बस बखाड़ा कस्बे में है, एक कस्बा है वहाँ पर वहाँ पर है ये। राजस्थान के सुप्रसिद्ध ग्यारह मंदिरों में से ये एक है और सफ़ेद संगमरमर के से ये बना हुआ है। इसकी खूबसूरती सफ़ेद संगमरमर से दिखती है। इसकी स्थापना महाराजा भीम सिंह चौहान ने संवत चौदह सौ इक्यानबे में बखाड़ा गाँव में अरावली पर्वत श्रृंखला के शक्तिगिरी पर्वत पर ग्यारह सौ फुट ऊंचाई पर की थी।
हम्म।
और आकांक्षा नवरात्रि के पर तो यहाँ पर बहुत विशाल मेला लगता है। इसके अलावा यहाँ पर करवा चौथ, बैसाखी चौथ, भाद्रपद एवं माघ चतुर्थी पर भी काफ़ी बड़ी मात्रा में श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं दर्शन के लिए, पूजन के लिए।
जी, खूबसूरत पहाड़ियों के बीच अमरेश्वर मंदिर महादेव जी का है, साथ ही सीताराम मंदिर भी है। यहाँ पूजा के साथ लोगों का पिकनिक स्पॉट भी है। इसके साथ ही शिवाड़ गांव में घुष्मेश्वर भगवान का मंदिर है। खंडार किला आप देख सकते हैं। इस किले को अजय किला भी कहा जाता था। इसका आकार अर्धचंद्राकार है और किले के ऊपर एक प्राचीन माँ जयंती का मंदिर है। कई कुंड और कई मंदिर हैं यहाँ पर, साथ ही एक प्राचीन शिव मंदिर भी है।
और यहाँ पर अरणेश्वर महादेव सप्तकुंड है। शिव जी को समर्पित इस मंदिर में सप्तकुंड है। बड़े कुंड में अविरल गिरती हुई गौमुख से जलधारा जो चतुर्दशी को शिवलिंग से लिपटे वहाँ पर जो धारा दिखती है गौमुख से निकलती है वो दिखती है।
जी।
और चतुर्दशी के दिन शिवलिंग से लिपटे हुए नागदेव के दर्शन भी वहाँ पर हो जाते हैं। और जिसको जो सभी भक्त हैं ना वो उस दर्शन को, उस समय को देख करके बहुत आनंदित हो जाते हैं। महारात्रि शिवरात्रि महाशिवरात्रि पर मेला भी लगता है और वहाँ पर कवि सम्मेलन और भजन के आयोजन भी वहाँ पर होते हैं।
इसके अलावा लहकोड़ माता मंदिर, कैला देवी वन्यजीव अभ्यारण्य, चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य, साथ ही भगवान देवनारायण मंदिर और भी बहुत सी जगह है देखने लायक। आप जयपुर कोटा से यहाँ पहुँच सकते हैं।
सवाई माधोपुर का स्टेशन है। कई बड़े शहरों से जो रेल मार्ग द्वारा जुड़ा है या सड़क मार्ग से से भी आप जा सकते हैं। मुंबई, दिल्ली, जयपुर, लखनऊ, अहमदाबाद, भोपाल मतलब जो बड़े बड़े शहर हैं सभी हाँ स, आसानी से यहाँ पहुँचा जा सकता है।
हाँ, कई जगहों से जुड़ा हुआ है। हम्म। और यहाँ का प्रसिद्ध घूमर नृत्य है, कलबेलिया नृत्य प्रसिद्ध है और यहाँ के एक खास किस्म के अमरूद होते हैं तो उसका भी स्वाद ले सकते हैं क्योंकि खाने भाई घूमने जाएँगे तो वहाँ की चीज़ों का खान पान का तो आनंद उठाया ही जाएगा ना आकांक्षा।
हम्म बिल्कुल।
और यहाँ पर एक और बता दें, खरबूजे के लड्डू यहाँ पर बनते हैं, खास बनाए जाते हैं और जो फल होता है खरबूजा होता है उससे वो बनाया जाता है। उसकी खासियत ये है दाल, अब क्योंकि ये एरिया ही ऐसा है घूमने वाला बढ़िया, तो वहाँ पे दाल बाटी चूरमा, जलेबियाँ, मूंग दाल बड़ा, यानी बहुत सारे व्यंजनों का वहाँ पर जाकर स्वाद लिया जा सकता है।
हम्म
और जो सर्दियों का मौसम है ये भाई इन सब जगहों पर राजस्थान की जो हमारी जगह हैं वहाँ पर घूमने के लिए बहुत अच्छा है ना आकांक्षा।
बिल्कुल भाई मंजरी जी, हम तो यही कहेंगे, आप जहाँ भी जाइए, भारत के जिस कोने में भी घूमने जाइए, वहाँ के जो लोकल मतलब वहाँ पे ख़ास मिलने वाले जो व्यंजन हैं उनका स्वाद ज़रूर लीजिए।
हम्म। उनका और साथ में जो वहाँ के कहा इतिहास है, वहाँ की जो बुक्स मिलती हैं, किताबें मिलती हैं, वो भी कहानियाँ किताबें वो खरीद के लाइए जिसमें आप पढ़िए और अपने बच्चों को पढ़ाइए।
जी।
और हम्म।
और हमारी एक सखी कह रही हैं कि राजस्थान मुझे भी पसंद आया और ख़ासकर वहाँ शॉपिंग करना।
क्या बात। हम्म।
चलिए आज आपके साथ फिर से सवाई माधोपुर घूम आते हैं, पर बुआ जी साथ में रहती तो मज़ा आता, क्योंकि बुआ जी बड़ी होने के चलते खर्च उन्हें ही करने होते।
हम्म।
भाई इन्होंने बुआ जी को याद किया, हम बुआ जी से बिल्कुल कह देंगे।
बिल्कुल यही। जी। हाँ। और चलिए हम लोग गाने के थ्रू चलते हैं, किसी और शहर की भी झलक ले लेते हैं।
बिल्कुल चलिए।
हम्म तो देखो भाई आकांक्षा, हम लोग बात कर रहे थे ना सवाई माधोपुर की, तो एक संदेश आ गया है, बड़ा मीठा मीठा सा संदेश है <laughs> है ना।
हम्म
ये लिखते हैं कि ये मिठाई केवल सवाई माधोपुर में ही बनती है, यानी खर, जिसका नाम खरबूजे का लड्डू है। ये मिठाई खरबूजे से बनती है, इसकी जिसकी वजह से इसका नाम खरबूजे के लड्डू पड़ा। यहाँ सौ साल से ज़्यादा समय से कई हलवाइयों की पीढ़ियाँ इसे तैयार करती आ रही हैं। भाई वाह, इसका तो सोच के ही लग रहा है, इतनी पुरानी रेसिपी इतने सालों से चली आ रही है तो इसका तो भाई अलग ही स्वाद होगा, है ना।
हम्म। बिल्कुल, साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि सवाई माधोपुर में घूमने के प्रमुख जो स्थान हैं उनके बारे में उन्होंने कहा है कि रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है, साथ ही चौथ माता मंदिर है, रणथंभौर का किला है, सुरवाल झील है, कुशमेश्वर मंदिर, खंडार किला, अमरेश्वर महादेव मंदिर, चमत्कार मंदिर, पद्म तालाब और शिल्पग्राम, ये सारी चीज़ें वहाँ।
हम्म। कितनी कितनी बढ़िया जानकारी उन्होंने भेजी है, इसके लिए उनको धन्यवाद देते हैं।
हम्म।
और देखो ना, ये जो हम लोगों ने कितने बदलाव देखे उसकी तो बात करेंगे करेंगे, लेकिन एक संदेश और मिला है कि गणित दिवस पर मुंशी प्रेमचंद की कहानी बड़े भाई साहब का एक पैरा अपनी याददाश्त के आधार पर उद्धृत करना चाहता हूँ। बड़े भाई साहब अपने छोटे भाई को पढ़ाई पर ध्यान देने के लिए कहते हैं, त्रिभुज आ बा जा की जगह आ जा बा लिख दिया तो नंबर गोल। अरे भाई, कोई इन मास्टरों से पूछे कि दाल भात रोटी खाई या भात दाल रोटी, बात तो एक ही है, पर नहीं, ये मास्टर चाहते हैं कि विद्यार्थी गणित को घोट कर पी जाए। <laughs> तो हम्म
नहीं भाई, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। मास्टर ये नहीं चाहते कि विद्यार्थी गणित को घोल कर पी जाए, बल्कि मास्टर ये चाहते हैं कि गणित के जो सूत्र हैं, उनके पीछे जो जो समीकरण होते हैं ना, मतलब जो बेस होता है, उसके बारे में विद्यार्थी जाने ताकि गणित का कितना भी कठिन सवाल हो, वो आसानी से हल कर सके।
हम्म हम्म हम्म। हल कर सके। और आकांक्षा बड़ा मज़ेदार किस्सा रहता था कि जो हमारे क्लास में लड़कियाँ होती थी, दोस्तें होती थी तो एट्थ की बात है कि वो कुछ लड़कियाँ ऐसी थी कि उनको टीचर बता दिया कि भाई इतने क्वेश्चन तुम अच्छे से पढ़ लेना, याद कर लेना।
जी।
तो वो बैठ, बैठे बाकायदा गणित का जो प्रश्न होता था उसको उत्तर लगा के उसको बराबर याद करती थी। तो रट्टा मारा जाता था एकदम जैसे घोटने वाली बात की है ना तो वैसे ही घोटते तो बड़ी हँसी आती थी हमें हम कहते थे तुम लोग क्या करती हो इसको?
रट्टा मारा जा रहा है। हम्म।
बोले नहीं यही आएँगे यही आएँगे। कई बार वो क्वेश्चन उसमें आ भी जाते थे।
जी।
तो भाई कुछ लोगों की आदत होती है घोट कर पीने वाली है ना?
तो <laughs> हर हर जो टीचर होता है ना, उसका अब पढ़ाने का अपना अपना तरीका होता है।
हम्म।
कई टीचर्स बड़े मज़ेदार तरीके से गणित पढ़ाते हैं। जैसे गणित की जो मैराथन होती है, उसके बारे में भी आपने सुना होगा।
हम्म।
क्लास में ही बच्चों को अलग अलग ग्रुप में बांट दिया जाता है और कुछ सवाल सभी को एक ही तरह के सवाल बोर्ड पर लिख के दे दिए जाते हैं और वो जो ग्रुप होते हैं अलग अलग जो गुट होते हैं, उनके, उनसे कहा जाता है कि कौन सबसे पहले इन सारे सवालों को एकदम सही हल करेगा, वो ग्रुप, वो दल विजेता घोषित होगा।
हाँ। हम्म। यानी प्रतियोगिता करा देते हैं आपस में।
बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों में एक उत्साह रहता था कि भाई हमें करना है, हमें करना है। उसके कितना भी कठिन प्रश्न हो, अगर नहीं समझ में आता था तो मास्टर जी से जाकर जो टीचर हाँ वहाँ रहते थे उनसे पूछ के बाकायदा उसका हल निकाला जाता था और कोशिश ये रहती थी कि हमारा ही जो ग्रुप है, जो दल है, वो जीते।
हम्म। पूछ सकते हैं। क्या बात।
साथ ही ऐसा भी होता था कि आधी क्ला, आधी क्लास को दो गुटों में बांट के प्रतियोगिता ये होती थी कि कौन कितने सवाल ज़्यादा हल करेगा।
हम्म।
जैसे हम अंताक्षरी खेलते हैं ना, उसी तरह से।
ज़्यादा करें। हम्म बिल्कुल वैसे ही। तो इसमें क्या होता है जब प्रतियोगिता करके पढ़ाया जाता है तो बच्चों के अंदर उत्साह रहता है तो सब अपना करने में लग जाते हैं और जिन बच्चों को नहीं आता है वो भी सीख जाते हैं।
हाँ, वो भी लगन दिखाते हैं कि नहीं हमें भी सीखना है।
दिखाते हैं।
हम्म।
हम्म तो बिना सोचे देखो बहुत सारे संदेश आ गए हमारे पास।
बिना सोचे गणित का प्रश्न भी हल नहीं होता और हमारे जो श्रोता हैं वो तो सोचकर ही कमेंट्स करते हैं।
हम बिल्कुल। बिल्कुल करते हैं। देखो ना, एक लिखा है कि कमेंट आया है कि दुनिया में जितना बदलाव हमारी पीढ़ी ने देखा, हमारे बाद किसी पीढ़ी को शायद ही इतने बदलाव देख पाना संभव हो। हम वो आखिरी पीढ़ी हैं जिसने बैल गाड़ी, ऊँट गाड़ी, घोड़ा, तांगा, छोटा बुग्गी से लेकर सुपरसोनिक जेट तक देखे हैं, बैरंग खत से लेकर लाइव चैटिंग तक देखा है और वर्चुअल मीटिंग जैसी असंभव लगने वाली बहुत सी बातों को संभव होते हुए देखा है।
बिल्कुल, और हम ही वो पीढ़ी हैं जिन्होंने कई कई बार मिट्टी के घरों में बैठकर परियों और राजाओं की कहानियाँ सुनी हैं, ज़मीन पर बैठकर खाना खाया है, प्लेट में डालकर चाय पी है। हम वो लोग हैं जिन्होंने बचपन में मोहल्ले के मैदानों में अपने दोस्तों के साथ परंपरागत खेल जैसे गिल्ली डंडा, छुपा छुपी, खो खो, कबड्डी, कंचे और न जाने कितने ऐसे खेल खेले हैं। हम आखिरी
और हमारी, हम आखिरी पीढ़ी के वो लोग हैं जिन्होंने चांदनी रात में लालटेन बल्ब की पीली रोशनी में होमवर्क किया है और दिन के उजाले में चादर के अंदर छिपाकर नॉवेल पढ़े हैं।
<laughs> सही बात है।
और हम वही पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने अपनों के लिए चूल्हा, लकड़ी, बुरादा, अंगीठी, कोयला अंगीठी, भोजन आदि के लिए इस्तेमाल करते हैं। हम वही पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने अपनों के लिए अपनों के लिए
अपने जो जज्बात हैं वो खतों में आदान प्रदान किए हैं और
हम्म हाँ, खेत किए हैं और उन खतों के पहुँचने और जवाबों के वापस आने में महीनों तक इंतज़ार किया है। हम उसी आखिरी पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने कूलर, एसी, हीटर के बिना बचपन गुजारा है। जी।
ये कह सकते हैं कि हम ही वो पीढ़ी हैं जिन्होंने अपने बुज़ुर्गों से दादी नानी या दादा दादी से दादा दादी या नाना नानी से
हम्म। ढेर सारी किस्से कहानियाँ।
कहानियाँ सुनी हैं, वो भी बिना किताबों को हाथ में लिए।
हम्म।
मतलब उनको कहानियाँ ऐसे याद हुआ करती थी कि हमने बस नाम लिया नहीं और उन्होंने कहानी शुरू कर दी।
बिल्कुल। सुनानी शुरू कर दी और वो कहानियाँ आज तक याद है आकांक्षा, है ना?
साथ ही हाँ बिल्कुल, और साथ ही हम ही वो पीढ़ी हैं जिन्होंने जब घर में टीवी जो हुआ करता था ना, ब्लैक एंड वाइट छोटा सा शटर वाला, उसे देखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब तो खैर रिमोट वाले टीवी, कलर टीवी आ गए हैं, तब हुआ कर जी, तब नहीं, तब हुआ करता था वो जब जो चैनल बदलने वाला उसमें जो बटन हुआ करता था उसे घुमा घुमा के चैनल बदल, बदलते थे।
कलर टीवी भी आ गए हैं, उस समय भी आए थे लेकिन थोड़े से देर से आए थे, लेकिन हम्म। हाँ। हम्म और देखो हम हम ही वो आखिरी पीढ़ी हैं जिन्होंने मतलब साइकिल की सवारी भी करी है, तांगे की भी करी है, बैलगाड़ी की भी करी है, और बस से लेकर के टेंपो, ट्रक और ये सब चीज़ें हैं, और साथ में अब हवाई जहाज़ की भी सवारी के मज़े ले लिए हैं नहीं।
हम्म
तो अब आजकल है ना, तो कितने परिवर्तन देखने को मिले हैं।
बिल्कुल सही बात है।
और साथ में वो भी हम लोगों ने देखा है कि ज़मीन पर बैठकर खाना खाना, चटाई पर बैठकर खाना या पीढ़े पे खाना, टाट पट्टी बिछा करके खाना, इन सब का अपना मज़ा लिया। और कभी कभी चारपाई जो खटोला होता था, पलंग है, इन सब पर भी बैठ करके बड़े आराम से खाना खाया जाता था।
हम्म।
उसके साथ साथ हम लोगों ने बुफे का भी आनंद लिया है, है ना?
बिल्कुल, हमारी एक सखी कह रही हैं कि आज बदलाव की बात करें तो ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि जितना बदलाव हमारी आपकी उम्र की पीढ़ी ने देखा है, शायद न इससे पहले के लोगों ने और न आगे आने वाली पीढ़ी का तो कहना ही नहीं चाहिए। जैसे घासलेट की लालटेन, लैंप हो गया या हाथ की चक्की, और जो स्टोव चलाते थे हम लोग घासलेट से चलते थे जो, यानी केरोसिन से, हाथ वाली चक्की हो गई, चाबी और पेंडुलम वाली घड़ी, और भी बहुत।
हम्म। स्टोव चलाते थे घास, हम्म, केरोसिन से। हम्म, जो चाबी भर भर के <laughs> लगाते थे।
हाँ उस ज़माने में अगर कोई बहुत नई और चीज़ आधुनिक थी तो वो था सिर्फ रेडियो।
हम्म। हम्म।
सबके घर में भी नहीं होता था, बस्ती में सिर्फ एक होता तो अक्सर शाम को सब लोग उसको घेर कर बैठा करते थे।
हम्म।
और देखिए आज कहाँ से कहाँ पहुँच गए हम।
हम्म, और कितने बदलाव इस पीढ़ी ने देखे। आने दो आने चार आने में सामान लाया करते थे और तांगे की सवारी की तीन रुपए बीस पैसे में बालकनी में बैठकर घर पर फिल्म भी देखी। और कई बार उस समय होता था प्रोजेक्टर पर फिल्म चल रही होती थी, तो हम लोगों ने मतलब वो मजे भी किए कि दूरबीन लगा करके अपने तिमल्ले से चढ़ के वहां से देख रहे हैं पिक्चर, <laughs> क्योंकि वहां जाना अलाउड नहीं है। तो ऐसी भी शरारतें भी होती थी उन दिनों के उस पीढ़ी ने।
और भाई आज की जो पीढ़ी है उसने छत पर सोने का कभी अपने जीवन में आनंद नहीं लिया, लेकिन हम सभी छतों पर सोते थे, ऐसा हमारे एक श्रोता कह रहे हैं।
हम्म। हम्म और पानी का छिड़काव करना और सफ़ेद चादर बिछाकर सोना उसका अपना अलग आनंद है। और भोर होते ही जैसे सूरज की किरणें आई तो उसके साथ उठना और साथ में पहले भाग आना कि अब बिस्तरा कोई और समेटे।
उसके साथ उठ जाना।
<laughs> तो ये सारी यादें हैं उन दिनों की। तो चलिए हम्म हम्म
भाई देखिए ना, ज़मीन पर सोए, खटिया पर सोए, फिर पलंग, फिर खटोला और बेड आ गया है, और हाथ वाले पंखों से लेकर table fan, ceiling fan, AC और कूलर तक को जाना है हमने।
हम्म। बिल्कुल और कुएँ का पानी हो चाहे बोरिंग का हैंडपंप का पानी हो नल का तो मतलब घड़ा मटका सुराही इनसे हम लोग फ्रिज
इन सबसे होते हुए फ्रिज और बोतल के पानी तक हम पहुँच चुके हैं।
बिल्कुल पहुँच चुके हैं। और मिट्टी के घरों में ईंट वाली फर्श पर सोना उसका अपना अलग मज़ा था और कच्ची फर्श पर सोना। और अब देखो टाइल्स मार्बल की फर्श पर को भी हम लोगों ने देख लिया है है ना?
हम्म।
और कुल्हड़ प्याली गिलास कप प्लेट में चाय पिया करते थे। और अब जो है कि हम्म
पत्तल पर भी हमने खाना खाया है। और ख़त की बात करें तो देखिए पोस्ट कार्ड देखा हम, पोस्ट कार्ड हुआ करते थे, अंतर्देशीय पत्र, फिर लिफाफा, तार, ट्रंकॉल, इन सबसे लेकर अब आज फास्ट ईमेल और मैसेजेस की जो सुविधा हमने देखी है, साथ ही साथ जो कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो तक हम देख रहे हैं।
हम्म। हम्म और साथ में जब याद है आकांक्षा जब बैलगाड़ी की सवारी होती तो हिचकोले खाते हुए जाते थे तो उसका भी बड़ा मजा आता था। हम्म तो भाई ऐसे ही कुछ अनुभव होते थे ना कि गाड़ी वाले गाड़ी धीरे हाँक रहे।
और मंजरी जी, जो बदलाव की बात हो रही है ना, तो हम ही वो पीढ़ी हैं जिन्होंने आज के जो हाई क्वालिटी वाले जो थिएटर है डॉल्बी सिस्टम में, ये इस, उसमें उन थिएटरों में बैठ के तो हम पिक्चर देख ही रहे हैं, लेकिन हमने उन थिएटरों में बैठ के भी पिक्चरें देखी हैं जहाँ सब कुछ सामान्य सा हुआ करता था, छोटी सी कुर्सी हुआ करती थी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म और कभी लाइट चली जाती थी है ना?
हाँ, कभी लाइट चली जाती थी और बड़ी बड़ी लंबी लंबी कतारों में लग के हमें टिकट खरीदनी पड़ती थी।
हाँ हाँ और उसमें साथ में जब लाइट जाती थी तो जो सीटियाँ बजनी <laughs> शुरू होती थी तो उसका भी अलग मजा था।
तो भाई, लेकिन पिक्चर देखने के लिए आपने कभी कोई जुगाड़ लगाया है क्या?
बिल्कुल लगाया है जुगाड़, लेकिन हमारे साथियों के कमेंट्स देखते हैं ना, उन्होंने क्या क्या जुगाड़ लगाए हैं। ये लिखती है कि वो दिन याद करो, शादी के कुछ दिन रह गए थे और आवश्यक खरीदारी करनी थी। नज़दीकी शहर जयपुर में क्रांति फिल्म लगी थी, अब कैसे देखा जाए। मम्मी पापा से बात करके मैं और छोटा भाई ट्रेन से जयपुर आ गए कि वहाँ हमारे परिचित को साथ लेकर खरीदारी कर लेंगे, लेकिन वो परिचित मिले नहीं। अब हमने सोचा कि क्यों ना फिल्म देखी जाए और हमने क्रांति फिल्म देखी। फिल्म खत्म होते ही तुरंत रिक्शा किया और दूसरे सिनेमा हॉल पहुंच गए, जहां वहां हमने लव स्टोरी देखी। इसी तरह एक ही दिन में दो फिल्में देखकर हम बहन भाई शाम को ट्रेन से वापस अपने गांव फुलेरा आ गए। खरीदारी तो जुगाड़ था, हकीकत में तो हमें फिल्म देखनी थी। कितना बढ़िया जुगाड़ है। बहुत सारी इस तरह से देखो अगला संदेश भी है आकांक्षा कि फिल्म देखने के लिए हमने तो कोई जुगाड़ नहीं किया, लेकिन हमारे बड़े भैया हम बच्चों को झूठा बहाना बोलकर चुपके से पिताजी को बताए बिना फिल्म देखने चले जाते थे।
हम्म।
बाद में ये बात पता चलने पर हम पिताजी को उनकी फरियाद कर देते थे। तो उनको भी बड़ी डांट पड़ती थी और हमें बड़ा मज़ा आता था। ये तो बड़ी मज़ेदार शैतानी करते थे।
हम्म ये तो उस समय की मज़ेदार बात थी।
हाँ।
अब देखिए ना, सही कह रहे हैं कि जुगाड़ बड़े लगाने पड़ते थे उन दिनों पिक्चर जाने के लिए।
हम्म। हम्म।
कभी माँ से, कभी कभी बड़े भाई बहनों से, कभी मौसी, मामा, चाचा से या कभी पिताजी से।
हम्म।
मतलब अगर अकेले जाने की इजाज़त नहीं है तो ये जुगाड़ की इन्हीं में से कोई कोई बड़ा साथ हो ले तो उनके बहाने हम भी देख लें।
तैयार हो जाए। और आकांक्षा मज़ा आता जब मम्मी से कहो कि हमें पिक्चर देखने जाना है, क्योंकि तो बोलेंगे पिक्चर कौन सी है, कौन सा खेला लगा है, ऐसे बोलती थी।
हाँ दस तरह के सवाल।
दस तरह के सवाल, अच्छी है, खराब है, गाने कैसे हैं, कब जाओगी?
नायक कौन है, नायिका कौन है?
हाँ और अभी पूछना पड़ेगा, पापा से पूछेंगे नहीं, फिर मम्मी से, चाचा से पूछेंगे नहीं, बाबा से नहीं, नानी से, बस।
कभी कभी बिल्कुल मंजरी जी, और कभी कभी तो ये सवाल भी रहता था कि भाई विलन कौन है?
हम्म। हाँ वो भी, और साथ में इतने लोगों से पूछा पाछी में क्या होता था आकांक्षा कि वो पिक्चर निकल जाती थी <laughs> तो होता था, फिर बच्चों का रूठना बनाना शुरू हो जाता था।
वो जो फ़िल्म थी, निकल जाती थी।
ये हम्म।
तो पिक्चर के जुगाड़ की जब बात आई है तो हमारे एक श्रोता कह रहे हैं कि हम जब स्कूल में पढ़ते थे तब घर से एक साथ तीन घंटे के लिए नहीं जा सकते थे। तो दोस्त के साथ एक टिकट लेते थे। पहले इंटरवल तक एक दोस्त फ़िल्म देखता था और इंटरवल के बाद दूसरा। फिर अगले दिन फिर यही होता। मतलब अगले दिन पारी बदल जाती। ये तो ये बहुत दिनों तक किसी को घर में पता नहीं चला, लेकिन एक दिन पड़ोस वाले अंकल ने देख लिया और घर में बता दिया।
क्या बात है।
बस फिर क्या?
हुई ठुकाई। <laughs> है ना? और देखो एक संदेश और मिला है कि सिर्फ पचास पैसे में आ, फ़िल्म हाथी मेरे साथी स्कूल के द्वारा आयोजित कार्यक्रम में सन 1975 की बात है, उन्होंने तानसेन टॉकीज में देखी। एक रुपया साठ पैसे में कोई पचास सौ फ़िल्म देखी है। सभी में कोई ना कोई बहानेबाजी या जुगाड़ किया जाता था। साइकिल पर मित्र के साथ जाना और करीब पचास पैसे का साइकिल स्टैंड का टिकट रहता था और पैसे बच जाए तो ऑरेंज वाली बर्फ़ भी खाई जाती थी, है ना? <laughs> उसका भी बड़ा मज़ा था। और फ़िल्म हम्म
सबसे ज़्यादा मज़ा मंजरी जी तब आता था कि जब स्कूल से फ़िल्म दिखाई जाती थी।
हम्म
कभी कभी ये जुगाड़ हो जाता था कि पास वाला जो थिएटर था उसे बच्चों के लिए बुक कर लिया जाता और उसमें जो बच्चों की फ़िल्म बात करके चलवाई जाती।
हम्म हम्म।
और लेकिन कभी कभी ये होता था कि स्कूल के ही बड़े प्रांगण में जो बड़ा पर्दा लगा के एक साथ सभी क्लास के बच्चे बैठ के फ़िल्म देखते। तो उस समय तो बड़ा अच्छा लगता कि चलो इस बार फ़िल्म देखने के लिए कोई जुगाड़ नहीं लगाना पड़ा।
<laughs> बिल्कुल। हम्म हम्म
तो भाई वो दिन याद करो मंजरी जी जब फ़िल्म देखने के लिए इतना जुगाड़ लगाना पड़ता था और कहर तो तब हो जाता था जब हमसे ये कहा जाता कि फ़िल्म कितने घंटे की है।
बिल्कुल। हाँ।
तीन घंटे की?
<laughs> हाँ।
अच्छा तो ठीक है तो छः घंटा पढ़ाई करके दिखाओ।
हाँ।
तो भाई <laughs> ऐसा लगता कि एक फ़िल्म देखने के लिए इतनी परेशानी कौन मोल ले।
तब मुसीबत तब मुसीबत हो जाती। इतनी। <laughs> देखो ना, एक संदेश आया बड़ा प्यारा सा कि उस जमाने में हर फ़िल्म देखना तो संभव नहीं था। अधिकतर छुट्टी के टाइम में या बस का इंतज़ार करते हम दोस्तों से फ़िल्मों की कहानियाँ सुन लिया करते थे, क्योंकि घर में फिल्मी पत्रिकाएँ भी नहीं आती थी और हर बार हर बार हर भाई बहन को गार्जियन लेकर भी नहीं जाते थे। तीन घंटा घर से बाहर रहना तो ठीक काम था, उसके बदले हमें गार्जियन कुछ ना कुछ काम, गार्जियन का कुछ ना कुछ काम करना पड़ता था। मुझे संजीव कुमार की अनामिका फ़िल्म देखनी थी। उस ज़माने में हमारे शहर पटना में ट्रैफ़िक भी नहीं हुआ करती थी। तब मैं और मामी ने प्रोग्राम बनाया। इंटरवल के बाद घर के लैंडलाइन पर हम किसी दुकान से फ़ोन करेंगे, रिक्शा पंचर हो गया है और हम पैदल पैदल आ रहे हैं। लास्ट का सीन छोड़ दी और हम मुँह पर मुर्दानी थकावट लिए घर आ गए। ऐसा नहीं कि घर में डांट नहीं पड़ी, क्या ज़रूरत है दूसरा रिक्शा करके चली आती, पर हमने तो फ़िल्म देख ली। बहुत दिनों के बाद दूरदर्शन पर उसका लास्ट सीन देखा। <laughs> क्या बात है है ना?
तो बड़ा अच्छा बहाना इन्होंने बनाया और फ़िल्म देखने के लिए जुगाड़।
हम्म हम्म।
हाँ भाई, मुझे भी याद है, हमारे एक श्रोता याद कर रहे हैं कि फ़िल्म में जब मैं चौथी या पांचवी में थी, माँ भी बहुत शौकीन थी।
हम्म।
फ़िल्में देखने तो हम वर, जब वर्धा में रहते थे तब की बात, उन दिनों फ़िल्म टॉकीज़ में लगती थी, तब महिलाओं की टिकट पचास पैसे और जो छोटे बच्चे होते थे सोलह साल के कम उनकी टिकट पच्चीस पैसे। तो माँ और पड़ोस की एक चाची थी, ये दोनों चाची की लड़की थी, हम उम्र थी तो मुझे टिकट लाने के लिए कहती थी। एक बार हम दोनों ने सोचा कि माएँ ही क्यों देखेंगी, फ़िल्म हम भी देखेंगे। तो बस मैंने बाबा को पचास बाबा से पचास पैसे मांग लिए और अब उस जो चाची की लड़की थी उसने अपने पापा को फ़िल्म थी अपनापन, तो पहले माँ और चाची की टिकट निकाल दी और सहेली ने चुपके से हम दोनों की टिकट।
हम्म।
फिर ये दोनों जब टॉकीज के अंदर जा बैठी तब हम दोनों छुप छुप कर उनके पीछे जा बैठी। यानी चोरी छिपे हम अच्छी ही फ़िल्में देखते थे। तो आशा के वक्त जब फ़िल्म आशा देखने गई ऐसा जुगाड़ लगा के तब पकड़ी गई।
हाँ आशा आई थी हाँ।
तो दोनों ने उसके बाद माँ और चाची ने हम दोनों की टिकट भी निकालनी शुरू कर दी, मतलब साथ में जानकारी में ले जाने लगे।
क्या? साथ में जानकारी। और आशा फ़िल्म की बात बड़ा मज़ेदार किस्सा है कि हम सारे बच्चे भी जाने वाले थे घर से आशा देखने। तो मेरे पिताजी ने कहा कि चलेंगे, कल चलेंगे। हम लोग बिल्कुल अगले दिन सुबह तैयार हो गए, मगर पिताजी अपने काम में बिज़ी हो गए, आए नहीं। मम्मी ने बोला अभी तुम लोग तैयार मत हुआ करो, जब वो एकदम गाड़ी में तुम लोग बैठ जाओ तो समझो कि तुम पिक्चर देखने जा रहे हो।
<laughs> वही मंजरी जी, मुझे याद है जब छुटकपन में हमने जो पहली फ़िल्म टॉकीज़ में जाके देखी थी वो थी हाथी मेरे साथी।
ऐसे। हाँ। हम्म। हम्म।
और क्या कमाल, हम इतने फ़िल्म देखने के बाद हम इतने अभिभूत थे, छुट बालपन और बालमन, तो भाई उस हाथी ने बड़ा कमाल किया है, उस हाथी ने बड़ा कमाल किया है।
क्या बात है। हम्म। हम्म।
नायक या नायिका कौन थे इससे हमें कोई फर्क नहीं था, हमें दिख रहा था तो सिर्फ हाथी और जो बाकी जानवर जिन्होंने उस पिक्चर में काम किया था।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये भी एक याद है जो आज तक याद है।
बिल्कुल। और एक याद हम बताते हैं कि हम लोग जब फ़िल्म देखने का होता था तो पहला शो देखना है एक तो, और ऊपर से एक दिन क्या हुआ कि और रविवार का दिन था, सुबह सुबह नहा के बाल खोल के बस धोए ही थे, सूख भी नहीं पाए थे, बस पिक्चर का टिकट आ गया, भाई लोग ले आए, बस उसी तरह से भाग गए पिक्चर देखने। मतलब ये नहीं कि बाल सुलझाना है सुखाना है, उसका टाइम ही नहीं था। <laughs> तो पिक्चर की
तो पिक्चर देखने का जुगाड़ ऐसा भी है, बिल्कुल ही अजीब।
हाँ।
जेब में पैसे होते नहीं थे, कैसे पिक्चर देखें? पिक्चर का टिकट साठ पैसे का होता था। दोस्त को बोला तो उसके पास भी पूरे पैसे नहीं हुए। ऐसे में घर आए, पुराने पेपर रद्दी बेच कर पैसे का जुगाड़ करके पिक्चर देख आते थे। ऐसा हमारे एक श्रोता कह रहे हैं।
क्या बात है, नहीं जुगाड़ बहुत तरह से लगाने पड़ते थे। और एक और संदेश मिला है कि जब भी कोई नई फिल्म लगती थी तो लगता था कैसे देखी जाए, और लग जाते थे मम्मी के आगे पीछे घूमने। मम्मी को खुश करने के लिए आगे आगे सारे घर के काम कर लेते थे, किसी भी तरह मम्मी पापा से परमिशन दिला दे और वह हम फिल्म देख सके। और कभी कभी साथ नहीं होता था तो मम्मी को मना कर ही ले जाते थे। फिल्म देखने तरह तरह के जुगाड़ लगाकर अपनी फ्रेंड्स, मामा जी और परिचितों के साथ बहुत फिल्म देखी। यानी ये जो संदेश है ना, ये किस्सा जो है बिल्कुल अपने जैसा लग रहा है ना आकांक्षा, है ना, ऐसे ही हालात होते थे हम लोग के भी।
सही बात है। तो हाँ, और हमारे एक श्रोता ये भी कह रहे हैं कि पिक्चर देखने के लिए कितनी प्रकार की जुगाड़ लगाई कहना ही मुश्किल है। एक फिल्म देखने के लिए कितने जतन करने पड़ते थे, क्योंकि उस समय फिल्म देखने की इतनी आज़ादी नहीं थी और साधन सिर्फ सिनेमा हॉल। अगर घर वालों की रजामंदी से गए तो आराम से देख पाएँ, और अगर घर वालों की चोरी से गए तो पता चला इंटरवल में उपस्थित उपस्थिति देने भागकर घर जाना पड़ता, और फिर दोबारा जब थिएटर आते तो इतनी देर में भले कुछ समय की फिल्म जो थी वो छूट ही जाती थी।
हम्म हम्म।
हाँ, तो भाई ये मत पूछिए कि कब, क्यों, कहाँ, कैसे और कौन सी फिल्म हमने देखी, बस देख ली जुगाड़ लगा के।
देख लीजिए।
और चलते चलते हमारी एक सखी ने भी कहा है उन दिनों को याद करते हुए कि बैलगाड़ी की सवारी तो भाई हमने भी की है, और बैलगाड़ी में कभी फिल्म देखने अगर आप गए हों तो उसका अलग आनंद है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन दिनों को याद करते करते विविध भारती के आ, अगले कार्यक्रम का मजा लीजिए, लेकिन फिलहाल हमें इजाजत दीजिए।
अगले प्रोग्राम का मजा लीजिए। हम्म हम्म।
सभी को Aakanksha Singh नमस्कार।
और मंजरी वर्मा का नमस्कार।
विविध भारती।